दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं इंग्लिश सीखने की पहली सीढ़ी। कहने का मतलब यह है कि अगर हम बेसिक बेसिक छोटे छोटे वर्ड्स याद कर लेना तो इंग्लिश हमें बहुत जल्दी आ जाएगी। अब देखो, ये बहुत कॉमन से वर्ड है, लाइक, लव, वांट, ऐसा लगता है ये तो हमें आते हैं, लेकिन इनके जरिए आप हजारों लाखों सेंटेंसेस बना सकते हैं। आज ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको सिखाने वाला हूं एग्जाम्पल के साथ। मेरा नाम है सरताज, मैं हूं आपका इंग्लिश ट्रेनर, आपका इंग्लिश कोच, और आप देख रहे हैं Sartaz Classes। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं I like. अब आगे गौर कीजिएगा, इसमें टू भी है, तो बिना टू और टू के क्या फर्क होता है, दोनों चीजें याद समझ में आएंगी। I like, I like का मतलब होता है पसंद है, पसंद है। इसका एक और मतलब होता है अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, है ना। कोई चीज पसंद है या कोई चीज अच्छी लगती है, सो I like बोलेंगे। जैसे अब हाँ हाँ आए है, रुक जा, पीछे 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 स्क्रीन पीछे। लेकिन ये लगेगा किसके लिए? ये लगेगा आपके सामान के लिए। सामान, ये याद रखिएगा। अगर कोई सामान, सामान इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ग्रामेटिकल भाषा में बोलते हैं नाउन। अब नाउन क्या होता है ये समझाओ, अबे बाहर में जान दो नाउन। कोई भी सामान, मोबाइल, टीवी, फ्रिज, चाय, पानी, है ना, कूलर, पंखा, पैसे, जिसे आप टच कर सकें, वो आपको अच्छी लगती है तो लाइक लगाएंगे, टू नहीं लगाएंगे। तो जैसे मुझे सेब अच्छे लगते हैं, मुझे सेब पसंद है कर देते हैं, पसंद है, तो कैसे बोलेंगे? I like, I like apples, apples हो गया, अब एप्पल्स। अब यहां पे सेब की बात हो रही है, we are talking about thing, हम सामान और चीज की बात कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों अगर इसमें टू लग जाए तो यही मतलब होगा जो लिखा हुआ है, क्या पसंद है, पसंद है, या फिर अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। लेकिन इस बार ये सामान के साथ नहीं लगेगा, ये लगेगा काम के साथ। क्यों? क्योंकि टू जो आ गया, अभी तक था मोबाइल पसंद है, है ना, अब सेब पसंद है, केले पसंद है, अब यहां पे काम, चलना पसंद है, भागना पसंद है, दौड़ना पसंद है, केले खाना पसंद है, सेब खाना पसंद है, तो काम के लिए टू लगाना पड़ेगा। चलिए, जैसे हमने बनाया था मुझे सेब पसंद है, अब हम इसे काम में बना देते हैं, मुझे सेब खाना पसंद है। देखिए ऊपर खाली सेब पसंद थे, लेकिन नीचे कह रहा मुझे सेब, सेब पसंद नहीं है, सेब खाना पसंद है, सेब खाना पसंद है। या फिर ऐसे भी कह सकता मुझे सेब खरीदना पसंद है, सेब बेचना पसंद है, सेब को सड़ा के रखना पसंद है, सेब उबालना पसंद है, सेब जमाना पसंद है, सेब लेना पसंद है, सेब देना पसंद है। मतलब काम की बात हो, सेब की ना हो। तो ऐसे में लाइक टू, मुझे सेब खाना पसंद है, I like to eat the apples, I like to eat the apples. ये देखिए एप्पल्स, ये हो गया, है ना, आया ना समझ में? बढ़िया चीज है भाई सब। तो पसंद है कोई चीज, खाली लाइक सामान, और कोई काम पसंद है लाइक। तो अगला आता है I am alike, ये भी लाइक का ही भैया है, चचा ताऊ का इनके। लेकिन इसमें इसकी हिंदी क्या होगी? मैं के जैसा हूं, के जैसा हूं, यानी जब अपने आप को किसी से मिला, मैं पापा के जैसा हूं, मैं आपके जैसा हूं, अरे मैं सलमान खान जैसा हूं, अरे भैया गाड़ी नहीं चलाऊंगा, मैं ऐसे ही पैदल जाऊंगा। हाँ, तो अब ऐसे में कैसे बोलेंगे कि मैं के जैसा हूं, I am alike. जैसे मैं अपने पापा के जैसा हूं, मैं अपने पापा के जैसा हूं, देखिए के जैसा हूं आ गया नहीं आ गया? तो कैसे बोलेंगे? I am alike, I am alike my father, my father. ये देखिए मैं थोड़ी सी अंग्रेजों की आत्मा आ जाती है बोलते हुए, अंग्रेजी सिखा रहा हूं, I am alike my father. वैसे इंडिया में I am alike my पापा, माय पिताजी, है ना, तो ऐसे बोलेंगे। तो यहां पे लाइक और अलाइक में फर्क समझ लिया। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला है I want. I want का मतलब होता है चाहिए, चाहिए। लेकिन दोस्तों क्या चाहिए? सामान। अब याद रखिएगा, अब if we are talking about a thing, about a noun, अगर किसी चीज की बात कर रहे हैं जिसे हम टच कर सकते हैं, सो हम वांट का प्रयोग करेंगे। मुझे पेन चाहिए, मुझे डॉलर चाहिए, मुझे रुपया चाहिए, मुझे कार चाहिए, मुझे ऐश्वर्या चाहिए। अभिषेक बैठ जा बेटा, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, फीस जमा करा। तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे, हम वांट का प्रयोग करेंगे, क्योंकि हम एक सामान या चीज या किसी व्यक्ति के नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं। सो चलिए बना लेते हैं। जैसे मुझे एक लाल शर्ट चाहिए, मुझे एक लाल शर्ट चाहिए, तो कैसे बोलेंगे? I want, I want a red shirt, a red shirt. अब दोस्तों यहां कमाल की बात यह है कि हम लाल शर्ट यानी सामान की बात कर रहे हैं, इसलिए वांट लगाएंगे। मैंने आपको बताया किसी के नाम, इंसान का, जगह का या किसी सामान की बात हो तो तो वांट लगाएंगे। लेकिन अगर दोस्तों I want के साथ टू लग जाए तो अब इसकी हिंदी हो जाएगी चाहता हूं, चाहता हूं, वैसे चाहती है, चाहते हैं, ये सभी हो सकती है। लेकिन अब ये होगी काम की बात। भैया अब का सामान वामान नहीं, अब होगी काम की बात। मैं जाना चाहता हूं, मैं आना चाहता हूं, मैं बोलना चाहता हूं, मैं भागना चाहता हूं, मैं लड़ना चाहता हूं, मैं खेलना चाहता हूं, मैं बाबा, समझ रहे हो फीलिंग्स? तो यहां पे वांट टू, जैसे मैं जाना चाहता हूं, गौर से देखिएगा, मैं जाना चाहता हूं, जाना चाहता हूं, तो कैसे बोलेंगे दोस्तों?
I want to go, I want to go. ऐसे ही मैं आना चाहता हूं, I want to come. मैं खेलना चाहता हूं, I want to play. अब इसके बाद आता है I want be, I want be. इसकी हिंदी होगी बनना चाहता हूं, बनना चाहता हूं। और एक चीज गौर करेंगे, ये जो वाना लिखा है ये एक्चुअली में वांट टू है, वांट टू। ये बस क्या है, इसको शॉर्ट में कंबाइन कर दिया गया है। वांट टू को शॉर्ट में वाना बोलते हैं और इसके साथ एक बी लगा दिया गया है, तो वाना बी। जैसे मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं, मैं नेता बनना चाहता हूं, मैं अमिताभ बनना चाहता हूं, अमिताभ जी जैसा बनना चाहता हूं, तो यहां पे want to, oh sorry wanna be. जैसे मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं, मैं एक डॉक्टर, डॉक्टर बनना चाहता हूं, चाहता हूं, तो कैसे? I wanna be a doctor, I wanna be a doctor, a doctor, a doctor, I wanna be a doctor. ओ भाई, इसे बोल के देखो जरा, स्पीड में लगेगा, मतलब आप, आप ब्रिटेन में खड़े हो, अचानक लंबी लंबी बिल्डिंगें हो जाएंगी। I wanna be a doctor, और स्पीड में समझ में ना आए सामने लगा, मैंने यही बोला I wanna be a doctor. चलिए खैर, सो दोस्तों I wanna be a teacher, I wanna be a lawyer, I wanna be a businessman. So आप कुछ भी बोल सकते हैं। इसके बाद है I love. ओ आधे खड़े होगा, ओ भाई साहब बैठ जाओ बैठ जाओ बेटा, मैं फीलिंग समझ रहा हूँ तेरी, तू तो सिंगल है, अच्छा जाने के लिए खड़ा हुआ था, बैठ जा। तो I love, अब इसे कैसे बोलेंगे? इसका, इसका एक तो मतलब यही होता है मुझे प्यार है, किसी से भी I love you, मुझे आपसे प्यार है, I love her, I love him. लेकिन इसका एक और मतलब होता है मुझे बेहद पसंद है, बेहद, जिसकी कोई हद ना हो, बेहद पसंद है। लेकिन क्या पसंद है? सामान। यहां फिर से सामान की बात होगी, और सामान के साथ साथ किसी व्यक्ति यानी इंसान यानी ह्यूमन, किसी व्यक्ति या वस्तु या जगह का नाम। ज्यादा हिंदी मेरी ढांसू है, थोड़ी आम हिंदी में बोलता हूं। किसी इंसान का नाम, आदमी का नाम, यानी किसी जगह का नाम या किसी जो है सामान का नाम, सो वो नाउन की, अ, कैटेगरी में आता है। सो ये सभी चीजें अगर काम नहीं, बस भाई काम नहीं, तो ये सभी चीजें लव में आएंगी। मुझे चाय बेहद पसंद है, मुझे तुम बेहद पसंद हो, मुझे ये भी, मुझे खाना बेहद पसंद है, तो ऑल these are noun. चलिए बना लेते हैं। जैसे मुझे पिज्जा बेहद पसंद है, मुझे पिज्जा बेहद पसंद है, बेहद पसंद है, तो कैसे बोलेंगे? I like pizza, मुझे पिज्जा पसंद है, लो बेहद मरा जा रहा है उसके लिए, तो I love pizza, I love pizza. ये देखिए, अब यहां पे लव का इस्तेमाल क्यों किया?
आप कहेंगे क्योंकि पसंद है, अबे नहीं ना, ये थोड़ी जवाब हुआ ग्रामर का। ग्रामर का जवाब ये हुआ, लव का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि pizza is a noun, that's why we are using a verb and we are not using a to preposition. थोड़ा ज्यादा ही टेक्निकल हो गया मैं, मतलब कहने का ये है कि नाम आ गया ना, नाम के साथ सर टू नहीं लगाते, इसलिए लव लगा दिया। लेकिन अगर टू लगा दिया तो क्या होगा, तो, तो पहाड़ टूट जाएगा। I love to. अब इसका मतलब क्या है, ठीक है, करना बेहद पसंद है, करना बेहद पसंद है। यहां तो सामान की बात हो रही थी कि कोई सामान बेहद पसंद है, यहां होगा करना बेहद पसंद है। अब क्या करना, कोई भी काम। अब सामान नहीं, अब काम। सामान जिसे छू सके, टच कर सके, काम जिसे छू ना सके वो सॉफ्टवेयर, यानी कोई काम करना, आना जाना, खाना पीना, सोना, तो मुझे वो करना बेहद पसंद है। मुझे बोलना बेहद पसंद है, मुझे पढ़ाना बेहद पसंद है, मुझे चलना बेहद पसंद है, उसे देखना बेहद पसंद है। तो इस तरीके से, तो जैसे यहां मैंने बोला था मुझे पिज्जा बेहद पसंद है, तो इसी से रिलेटेड बनाते हैं, मुझे पिज्जा खाना बेहद पसंद है, मुझे पिज्जा खाना बेहद पसंद है, बेहद पसंद है। अब यहां पे देखिए, अब हम पहले खाली पिज्जा की बात हो रही थी, सो वो सामान की कैटेगरी में आ गया। अब मुझे पिज्जा पसंद है, पिज्जा खाना बेहद पसंद है, तो यहां पे अब पिज्जा से फोकस हटके पिज्जा खाने पे आ गया। खाने को हटा के कोई भी काम लगा दीजिए, पिज्जा बेचना बहुत पसंद है, पिज्जा फेंकना बेहद पसंद है, पिज्जा बांटना बेहद पसंद है, पिज्जा को देखना बेहद पसंद है, पिज्जा सूंघना बेहद पसंद है, पिज्जा चाटना बेहद पसंद है। तो काम हो गए सारे। सो, अब बस जो है काम लगाना है, सो टू आ जाएगा। So I love to eat eat pizza, I love to eat pizza, अब टू लगा दिया। दोस्तों अब आखिरी वाला बताऊंगा, इसके बाद एक सेंटेंस दूंगा, देखते हैं आप बना पाते हैं नहीं। बस एक है, और मेरे से मोहब्बत हो ना तो तब बनाना, नहीं तो मोहब्बत ना हो तो सच में छोड़ के चले जाना, मुझे पता नहीं जाओगे। सो आई लव, ये है वुड, ये जो डी एक छोटा सा ये वुड है, शॉर्ट में लिखते हैं आई, ठीक है। I would love to, I would love to, इसका मतलब है मैं करना चाहूंगा, मैं करना चाहूंगा। ये होती है विश, हिंदी में विश का मतलब होता है जहर, लेकिन इंग्लिश में विश का मतलब होता है इच्छा, चाहत या कोई मर्जी, है ना। तो जब आप अपनी कोई मर्जी, अपनी कोई चाहत, अपनी कोई इच्छा बताते हैं, that sense you say I would love to. जैसे मैं आके चाय सामने कॉफी लाया और चाय लाया, मैंने कहा क्या लोगे? यार सर चाय लेना चाहूंगा, तो आपका दिल मतलब विश चाह रहा है ये चीज, ठीक है। अच्छा मैंने कहा चलो ठीक है, आ, ये न, बताओ, आ, ये नंबर वन है नंबर टू, कौन सा नंबर चूज करना चाहोगे? सर मैं नंबर वन चूज करना चाहूंगा, यानी तो जहां पे हम कोई चॉइस बताएं, हम कुछ चूज करें, सो वहां पे टू लगाएंगे। जैसे मैं सोना चाहूंगा, सर अब मुझे नींद आ रही है, मेरी इच्छा है मैं सो जाऊं, मैं सोना चाहूंगा, मैं सोना चाहूंगा, चाहूंगा, तो कैसे? आई लव टू स्लीप, या I would भी बोल सकते हैं, मैंने फुल लिख दिया है, वैसे वो आई लिखेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा और बोलने में भी। I love to sleep, ये देखिए मैं सोना चाहूंगा। आ, मैं चाय लेना चाहूंगा, I love, I, I, I would love to take a cup of tea. मैं पानी पीना चाहूंगा, I love to, I, ना निकलना मुँह से, मेरी इंग्लिश कितनी बर्बाद है यार, और मैं सिखाए पड़ा हूँ। I love to take a cup of tea, नहीं अच्छी हो तो मैं ड्रामा कर रहा हूँ। हाँ, तो यहाँ पे अब एक बार आप इसे गौर से देख लीजिए, ये आपकी मेहनत है, आप ही का किया धरा है। अब मैं आपको एक छोटा सा काम दे देता हूँ, बड़े गौर से देखिएगा, और ये भी आपकी मेहनत है भैया, इसे भी देख लो, ये तुम्ही ने अभी इतना टाइम दिया मुझे। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर बड़ा छोटा सा बहुत मोहब्बत दिखाने वाला सेंटेंस है, इसके इंग्लिश ट्रांसलेशन वीडियो के कमेंट सेक्शन में प्लीज कर दीजिएगा, मुझे आपके आंसर का इंतजार रहेगा, कर दीजिएगा दोस्तों। अच्छा ये बताओ, व्हाट्सएप चलाते हो ना, तो फिर WhatsApp Channel पे क्यों नहीं हो मेरे? हम व्हाट्सएप पे कांटेक्ट में रह सकते हैं यार, बहुत आसान है, कुछ नहीं है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा एक WhatsApp Channel है, और चैनल की खासियत यह है कि अगर आप उसमें ऐड होते हैं तो किसी ग्रुप की तरह लोगों को आपका या आपका न, आपको लोगों का नंबर नहीं दिखेगा, वो बड़ा ही मैजिकल चैनल है मेरा, तो वहां आप ज्वाइन कर सकते हैं अपना नंबर हाइड करते हुए। इवन आप मेरा नंबर नहीं देख पाएंगे ना कभी मैं आपका, और फिर भी हम व्हाट्सएप पे एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे। और हाँ दोस्तों, मेरा एक एप्लीकेशन है ग्रामर वाला, जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, और मेरी किताब ऑल ओवर इंडिया बिकती है, ट्रेंड में है, हजारों लाखों लोग खरीदते हैं, तो आप इसे अभी ऑर्डर कर सकते हैं घर बैठे। जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, ज्यादा ज्यादा एक प्यारा नन्ना मुन्ना चुन्ना सा लाइक देकर जाना।